जय श्री महाकाल। दोस्तों, Jyotish jagat के संक में आपका स्वागत है। दोस्तों, न्याय के देवता शनिदेव दिनांक 23 मई सन 2021 को अपनी राशि मकर में वक्री होने जा रहे हैं। इस अंक में हम जानेंगे कि शनिदेव के वक्री होते ही क्या क्या मुख्य परिवर्तन होंगे और किन राशि वालों के लिए ये हितकर रहेगा और किन के लिए काफी घातक होगा। दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भविष्य में jyotish शास्त्र से जुड़े अन्य वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों, वर्तमान में शनिदेव अपनी ही राशि मकर में गोचर कर रहे हैं और 19 डिग्री पर हैं। दिनांक 23 मई सन 2021 को शनिदेव वक्री हो जाएंगे और दिनांक 11 अक्टूबर सन 2021 तक लगभग 6 माह तक वक्री अवस्था में ही रहेंगे और 12 डिग्री पर चले जाएंगे। दोस्तों, कोई सा भी ग्रह यदि वक्री होता है तो 3 गुना प्रबल हो जाता है और शनिदेव इस सौर मंडल के सबसे मारक ग्रह माने जाते हैं। उनके वक्री होते ही उनका जो बल है वो 3 गुना हो जाएगा। और इस वीडियो में हम देखेंगे कि जब वो वक्री हो जाएंगे तो सामाजिक और आर्थिक रूप से क्या क्या परिवर्तन हमको देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले वर्तमान की त्रासदी कोरोना की बात करते हैं। शनिदेव पर वर्तमान में राहु की दृष्टि है, इस कारण शनिदेव के परिणाम भी दूषित हो रहे हैं। शनिदेव के वक्री होते ही शनिदेव की डिग्री कम होने लग जाएगी, जिससे कोरोना के केस में जुलाई मध्य तक काफी बढ़ोतरी होने की संभावना रहेगी। 15 जुलाई के बाद कोरोना के केस कम होने लग जाएंगे व अक्टूबर तक इसमें काफी कमी आ जाएगी। जुलाई मध्य के बाद ऑक्सीजन व दवाइयों से संबंधित सभी प्रकार की समस्याएं भी कम होने लग जाएगी और अक्टूबर तक स्थिति काफी नियंत्रण में आ जाएगी। इस प्रकार कोरोना महामारी में मई के बाद काफी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, शनिदेव के वक्री होने पर दूसरा परिणाम यह होगा कि भारत में न्याय की स्थापना होगी, क्योंकि शनिदेव की वक्र दृष्टि काफी भयंकर होती है। इसलिए जिन लोगों ने इस वैश्विक महामारी के समय में दवाओं की, ऑक्सीजन सिलेंडर की और अन्य प्रकार की कालाबाजारी की है या जिन डॉक्टरों ने अपने पेशे से बेईमानी की है, उनकी बहुत भयंकर दुर्गति होगी और उन्हें शनिदेव की वक्र दृष्टि का सामना करना पड़ेगा। किसी बड़े उद्योगपति या नेता को जेल की यात्रा भी हो सकती है। दोस्तों, शनिदेव के वक्री होने से तीसरा परिणाम यह होगा कि भारत के दुश्मन देशों में अराजकता या प्राकृतिक दुर्घटनाएं हो सकती है। शनि ग्रह भारत की कुंडली में प्रबल योग कारक ग्रह हैं, इसलिए शनिदेव के वक्री होते ही दुश्मन देशों में आपदा आ सकती है और जिन देशों ने भारत के खिलाफ साजिशें की है जिसमें से चीन प्रमुख है, वहां पर बहुत बड़ी त्रासदी हो सकती है और जान माल का काफी नुकसान भी हो सकता है। दोस्तों, शनिदेव के वक्री होने पर चौथा परिणाम यह होगा कि जिन लोगों की नौकरी लॉकडाउन में चली गई थी उन्हें थोड़े से प्रयास से पुनः नौकरी मिल सकती है। जिन लोगों के ऑफिस या फैक्ट्री बंद हो चुके थे वे पुनः शुरू हो सकते हैं। कुल मिलाकर नौकरी और डेली वेजेस से संबंधित सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान शनिदेव के वक्री होते ही हो जाएगा। दोस्तों, शनिदेव के वक्री होते ही पांचवा परिणाम यह होगा कि लोहे और स्टील के दामों में वृद्धि हो सकती है। सेंसेक्स में भी काफी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि पूरे वर्ष राहु की दृष्टि शनिदेव पर रहेगी। इसलिए पेट्रोल, डीजल, खाने के तेल आदि के दामों में अचानक उछाल या अचानक कमी देखने को मिल सकती है। डॉलर के मुकाबले रुपये की स्थिति कमजोर भी हो सकती है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत के दुश्मन देशों में वृद्धि हो सकती है और मित्र देशों द्वारा अपना वचन भी भंग किया जा सकता है। दोस्तों, शनिदेव को राजनीति का ग्रह भी कहते हैं। शनिदेव के वक्री होते ही भारत की राजनीति में बहुत बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है, क्योंकि शनिदेव पर राहु की दृष्टि है। पश्चिम बंगाल में स्थिति अनियंत्रित हो सकती है और वहां पर राष्ट्रपति शासन की संभावनाएं भी बन सकती है। राज्यों में अचानक से सत्ता का उलटफेर भी हो सकता है। दोस्तों, शनिदेव के वक्री होने पर वे राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी जिनकी ढैया और साढ़े साती चल रही है। मिथुन और तुला राशि पर शनिदेव की ढैया चल रही है और कुंभ, मकर और धनु राशि पर शनिदेव की साढ़े साती चल रही है। अतः शनिदेव के वक्री होते ही इन राशि वालों को मानसिक कष्ट की प्राप्ति हो सकती है। इसके उपायों में आप शनिदेव की आराधना करें, हर शनिवार को हनुमान मंदिर जाएं और तेल का दिया लगाएं और शनिवार को तेल का दान करें। इस हेतु कुंडली के अनुसार उपाय करें तो बेहतर रहेगा। कुंडली विश्लेषण के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था शनिदेव के वक्री होने पर सामाजिक और आर्थिक परिणामों का सामान्य विश्लेषण। दोस्तों, समय हमेशा एक जैसा नहीं रहता है, इसलिए अच्छे समय में घमंड न करें और बुरे समय में निराश न हो। सदैव प्रसन्न रहें और ईश्वर पर विश्वास बनाए रखें। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को शेयर करना न भूलें। आगामी अंकों में आपको jyotish शास्त्र से संबंधित अन्य जानकारियां भी दी जाएगी। तब तक के लिए जय श्री महाकाल।